अलो गाइस वेलकम डिया रेक्षेंड वीडियो उम्मीद करतो हों अब सब बढ़े होंगे खुशोंगे या बाद होंगे तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आसी मोगार ठग लाइब आसी मोगार जो गोधी मेडिया को जीस तरह जवाब देते हैं उसी का एक छोटा से वीडियो के लिफ है उसी को लोग देखने वाले हैं तो चलिए वीडियो को इस्टार्ट करते हैं विल्कुल मोधी जीस है गोधी मेडिया क्सारा विल्कुल मेडियो क्या कुछ नहीं हो सकता है जब तुम पजाम में पर उत्रग तुमारी अवकातिया दे लंगा बहुत ज्यादा मिर्ची लग गई इसको अपना चेहरा जिखा रहे हैं बाड़े मूजिक असलाम उलेकुम हलो गाइस वेल्कम टू बिल्कुल टॉक्स वारो कैसे हो आप सब दोस्तों आज का ये वीडियो आसिम वखार की ठगलेफ होने वाली है आसिम वखार एयमें के नैशनल स्पोक्स परसन है आपने इंग इनको कई बार देखा होगा न्यूस चानल पर गोडी मीडिया की बेज़ती करते हुए आसिम वखार का होम टाउन उतर प्रदेश है और उतर प्रदेश में इलेक्शन्स की गर्मा गर्मी चल रही है और गोडी मीडिया की बेज़ती भी तो शुरू करते हैं तो शुरू करते हैं सावेश्ठाग लेफ ओफ द वन एन अनली आसिम वखार योगी अधित्यनात ने बयान दिया है उन्होंने बोला कि मैं गर्मी के मौसम में भी शिमला जैसा ठंडा कर दूंगा जो पश्यमी उतर प्रदेश से बयान हाँ योगी जी ने जो बयान दिया है कि वह शिमला की ठंडा कुत्ता पदेश ले आएंगे मैजून में भी ले आएंगे इस पर एक मश्वरा छोटा साथ दे रहा हूं आपके न्यूज एटिन इंडिया के जरिये से पहुंशा दीजेगा तो यह वह शिमला की ठंडा कि यह प्रदेश हो जाएगा और उत्तर प्रदेश शिमला हो जाएगा तो वहां गर्मी हो जाएगी यहां ठंडा हो जाएगी बढ़िया मश्वरा यह है बदल देना मुदों माहिर है इसके किती दर लगती है उनको वोट मांगते उसकी तो बात रखनी पड़ेगी न वकार साथ हमारे लिए देश उपर है और दल बात लेकिन यही सवाल बैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपके लिए आपकी तनका उपर है और देश उपर है पिलकुल सही चाप लूसी है आप बोलो फिर मैं जवाब देश उपर आपने आप अपने धर्म का मुक्वंत्री बनाना चाहते हैं आपने चाहर हजार रुप महिना फीज है पहले किलास के बच्चे की कहां से लेकि आएगा अदमी सरकार क्या कर रही है सर एक राजा की सोच एक बादशा की सोच यह होना चाहिए कि हम अपनी आवाम को क्या दे सकते हैं ऐसा तो जाहिल आपको पता है वाई गजब बेजेती कर रहा है अच्छा आप अच्छे इंसान नहीं है अच्छा आपका सर्टिफिकेट मुझे मुझे मिलगा इतना चोटा पहले कभी नहीं हुआ होगा सरकार से सवाल पूछा आप की महंगाई कहा जाएगी बहुत जादा मिर्ची लगई आप सुनेंगे विकाव पत्रका है विकाव पत्रकार आप है अब माई खटाएंगे हिम्मत दो उटाइगा मत तुए रिथम लुक जिंदगी पर इसे मत काम करो अच्छे काम करो देश आपकरो नाम तो सिर्फ अल्ला करेगा शामिदान में कहा लिखा है आपको इतराज है इस्वर के नाम से प्रफ पूछ रहे हैं तो अगर आपको यह कहता है कि नाम अल्ला करेगा नाम इश्वर करेगा नाम गौड करेगा उसमें इतराज क्या है जब तक जब दुनिया में कुछ नहीं था तब बी अल्ला था दुनिया में कुछ नहीं रहेगा तब लुख का नाम रहेगा और दुनिया में हम लोगत भी अल्ला का नाम है आप इनकल से ऐ है और आपके पास देखिए देखिए जी वाले हो रहा है उपर से खाली आप दिमाग काम निकर रहा है कि तैसे बीजेपी के पक्ष में महल बनाया जाए और आप आप हम लोग पर बिटा के फसाले कोशिच कर नहीं है हिंदू मुझली हम लोग करनी रहे हैं आपके पास यह समझ्य के लिए आ रहा हूं मैं राम जी करेंगे क्या बिड़ा पर कि मैं सारे विश्यों को हटा कर सिर्फ इतना कहना चाहता हूं देखिए सच्चा ही यह है कि भारत में अगर राम की बात नहीं होगी तो कहां अमेरिका में होगी क्या बात है इस बात पर क्या हमेर कि मैं अल्किह है क्योंके वहिंदों है काके मेड और हुआ है मैं श्या आंक्टो श्रकार है है भारति अंतल परकार में प्रदान मंत्री जी भॉश्ây करेंजै करा ऩ son Online हाँки् कि इत्र या तर्मिक चशमय के अलावा किसी को नहीं देख कर लोग हिंदू तर्चा में है ऍब चतरे सुछ Arctic लानत है तुम लोग के लानत शी उनको पर छोई यह बाकि योगी या प्रियांका बीजेपी या कॉंग्रेस जो लोग देश को बाट रहे हैं देश के भाईचारे को खतम कर रहे हैं देश में हिंदू-मुस्लीम करके देश को तोना चाहते हैं हमारे दुश्मन वो लोग है ब करते हैं इस दनकी पतले हैं दूरे वालों यह यह दंव्मार टूले-पाइए लाना तुमारे अनुगरे में भाला अंगड़ा.. गोदी मेंटी आपके समाथ 10 सेकेंड मेरे पास एक मनिपूर का विक्तिकल मिला मेरे को जब मैं आ रहा था यहां तो एक उत्तरप्रदेश का लेबर मुझे उसने मुझे बड़ी बड़ी बात कही उसने का योगी जी आएंगे मैंने का क्यूं क्यूं क कैसे लग रहा है और यही थाइलेंड में अमेरिका की सरकारी नहीं इति आदाया है इसी तरहा से मिलता है और कहता है यह जोट बड़ी आज पाबाने मनिपूर से आरा था उत्तरप्रदेश का मजदूर मिला मुझे अधि दिली की दिलिप सब्ड़ी में अधिया फसकार आशी आफिज श्यक्ति परनी लेके आ रहा था तो उसमें मिला मुझे लाट बिठा लिया चटी कुर्शी बर में कुर्शा जरा लिया कुश्वाहा बिठा लिया हमाई कुरसी कौन सी है मैं में ठटे रहे हैं कि क्या करें चल्ध मैं पूछरा हूं आप से आ हमारा वह ऑस लेistes हैं मुसलमानों वा इज़त सरकार इसके दूछाना और जिसपे आज तक कभी किसी ने बिठाया है और ना बिठाने की सोचते हैं हमने एक मांग मांग र Nixon जो this हमें उनसे अपकी से कुरूसी भी छीन कर लेना है कानपूर में अभी कुछ दिन पहले एक गरीब रिक्षे वाले को जबरदस्ती पकड़कर सब्कों पर मारा गया उसकी बच्ची रोती रही उसकी बच्ची भी लगती रही लेकिन उसको इस बात पर मारा जाता रहा उससे कहा जा रहा था कि धरम विशेश के नारे लगाओ वो इमान वाले हैं वो किसी धरम का नारा नहीं लगते हम किसी धरम को बुरा भी लगते लेकिल हम किसी कर धरम का नारा नहीं लगाते हैं कवकि हमारा नारा है नारा कवीर आप पर भी फर्जा है कि आप हमारी इसत कीजिये झाल झाल